हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे एक्सरसाइज की जिसे अगर आप रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आपका lungs बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आपके lungs में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन जल्दी से नहीं होगा। आपका lungs बहुत ही हेल्दी रहेगा इस एक्सरसाइज को अगर आप रूटीनली फॉलो करेंगे तो। वीडियो को मैं आगे बढ़ाऊं इसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं कोई भी हेल्थ रिलेटेड टॉपिक के बारे में वीडियोस डालूँ तो उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इक्विपमेंट के बारे में बात करते हैं जो बहुत ही चीप है, बहुत ही ईजीली मार्केट में अवेलेबल है और बहुत ही इजी टू यूज़ है। अगर आप इसे रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आप इससे अपने lungs को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। हम बात कर रहे हैं इस इक्विपमेंट की जिसका नाम है Incentive Spirometer. इससे हम क्या करते हैं, हमारे lungs को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। ये एक प्रकार से हमारे lungs को एक एक्सरसाइज कराता है जिससे हमारा lungs बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से हमें रोकता है। हम जानेंगे कि इस इक्विपमेंट को हम कैसे यूज़ करते हैं। इसके पहले कि हम इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स जानें, उसके पहले हम इसके बारे में कुछ एक बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन जानते हैं। इस इंस्ट्रूमेंट को spirometer कहा जाता है। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसका मतलब क्या है, क्यों इसे spirometer कहा जाता है। spirometer एक वर्ड जो है लैटिन वर्ड है। स्पायरो वर्ड का मतलब होता है ब्रीथ और मीटर का मतलब होता है मेजरमेंट। आपके ब्रीदिंग को जो इक्विपमेंट मेजर करता है उसे हम कहते हैं spirometer. ये आपके इन्हेलेशन और एक्सहेलेशन दोनों को ही मेजर करता है, यानी कि आप कितना एयर बाहर की तरफ फेंकते हैं और कितना एयर अंदर की तरफ खींचते हैं, आपके lungs की कैपेसिटी को मापता है। अब हम जानते हैं कि इस spirometer के पार्ट्स क्या-क्या हैं। यहाँ पर एयर टैंक दिया हुआ है जहाँ पर एयर आकर फिल होता है। जो भी आप एयर फूंकते हैं वो इसमें आकर फुल होता है और इन तीन बॉल्स को उठाता है। यहाँ पर तीन मेजरमेंट दिए हुए हैं, एक 600 सीसी, 900 सीसी, 1200 सीसी। जब शुरुआत में आपका lungs वीक रहता है तो एक ही बॉल उठता है, फिर धीरे-धीरे आप इसे रेगुलरली प्रैक्टिस करते हैं तो आप दो बॉल उठा सकते हैं, फिर तीन बॉल उठाते हैं। और तीन बॉल अगर आपने एक फूंक में उठाया तो इसका मतलब ये है कि आपकी lungs की कैपेसिटी बहुत अच्छी हो गई है, आपका lungs बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया है।
ये है एयर इनलेट, जहाँ से एयर अंदर की तरफ जाता है। उसके बाद आता है ट्यूबिंग और फिर आता है माउथ पीस। इसे हम अपने मुंह पर रखकर पूरी तरह से सील बनाकर यहाँ पर हवा फूंकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर साइड पे एक होल्डर दिया हुआ है जिससे आप इस इक्विपमेंट को पकड़ते हैं। तो ये थे spirometer के पार्ट्स। हम जानते हैं कि किनको ये spirometer यूज़ करना चाहिए। ऐसे कोई भी लोग जिनका lungs बहुत वीक है, जैसे कि उनको बहुत ज़्यादा क्रॉनिक इन्फेक्शन है, लॉन्ग टाइम से उनको उनका lungs जो है वीक है, जैसे उनको ब्रोंकाइटिस है, निमोनिया है, एटलेक्टेसिस है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ है, या फिर किसी की सर्जरी अभी हुई है, या किसी को कोई lungs में इन्फेक्शन हो गया है, कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन हो गया है जिसके बाद उनका lungs थोड़ा वीक हो गया है, तो ऐसे सब कंडीशंस में आप इस इक्विपमेंट को यूज़ कर सकते हैं रेगुलरली और आप धीरे-धीरे देखेंगे कि आपके lungs की कैपेसिटी कैसे इसमें बढ़ती जा रही है और कैसे ये इक्विपमेंट आपके lungs को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अब बात आती है कि इसे कौन यूज़ नहीं कर सकता। ऐसे लोग जिनको न्यूमोथोरैक्स है, या फिर ऐसे लोग जो कोमा वाले पेशेंट हैं, ऐसे लोग जो मेंटली रिटार्डेड है, जिनको हम बता कर देंगे इसे कैसे यूज़ करना है तो भी वो इसे फॉलो नहीं कर पाएंगे, तीन साल से छोटे उम्र के बच्चे, ये कंडीशंस में हम इनको ये इक्विपमेंट नहीं दे सकते क्योंकि ये उनके लिए डेंजरस हो सकता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस इक्विपमेंट में बॉल्स के कलर, यहाँ पर तीनों बॉल्स के कलर लगभग सेम ही हैं। अलग-अलग इक्विपमेंट में अलग-अलग कलर होते हैं, कई बार बॉल्स के कलर सेम होते हैं, कई बार बॉल्स के कलर डिफरेंट होते हैं। यहाँ पर कलर और बॉल से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो मेजरमेंट दिया है मेन मतलब उसी से है। अब हम जानते हैं कि इसे कैसे यूज़ करना चाहिए। जब भी आप इस इक्विपमेंट को यूज़ करेंगे तो आप बेड के एकदम कोने पर आकर बैठिए और आपका पोस्चर हमेशा ऐसा होना चाहिए कि शोल्डर आपका पीछे की तरफ हो और पीठ आपका बिल्कुल सीधा हो। आप ऐसे झुक के इस एक्सरसाइज को नहीं करेंगे। ऐसे करने के लिए क्यों कहा जाता है? ऐसे बैठने के लिए इसलिए कहा जाता है ताकि lungs जो है उसको बहुत ज़्यादा स्पेस मिल सके और पूरी तरह से lungs फैल सके। जितना lungs फैलेगा, एक्सपैंड होगा, उतना lungs की ऑक्सीजन टेकिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी। अगर आप ऐसे बैठेंगे तो आप lungs को एक तरह से सिकोड़ रहे हैं और lungs को इतना स्पेस नहीं मिल पा रहा है, जिसके कारण lungs में ऑक्सीजन इनटेक की कैपेसिटी कम हो जाएगी। इसलिए आपको सीधा बैठने के लिए कहा जाता है और शोल्डर्स बिल्कुल स्टर्न रखने के लिए कहा जाता है। ऐसे रख के आप या तो चेयर पे बैठ सकते हैं या फिर बेड के एकदम साइड पे बैठ सकते हैं और उसके बाद आपको ये एक्सरसाइज करना है।
कोशिश करें कि इस एक्सरसाइज को करने के तुरंत पहले आप कुछ खाएं या पिए नहीं, क्योंकि आप जब बहुत ज़्यादा डीपली सांस लेते हैं और सांस बाहर की तरफ छोड़ते हैं तो हो सकता है इस प्रोसेस के दौरान कुछ फूड पार्टिकल्स भी बाहर आ जाए या आपको वॉमिटिंग आ जाए, तो आपको खाने पीने के तुरंत बाद ये एक्सरसाइज नहीं करना है। इस बात का आप ध्यान रखें। अब इससे कैसे यूज़ करें, ये है इसका माउथ पीस। इससे आप दो तरह के एक्सरसाइज कर सकते हैं। पहले आप इसे मुंह पे लगाकर अंदर के तरफ खींचेंगे। अंदर की तरफ खींचेंगे तो क्या होगा, आपके lungs के तरफ अंदर की तरफ एयर जाएगा। तो ये आपका इन्हेलेशन कैपेसिटी नापता है। अब देखते हैं कैसे। आपको क्या करना है, इसे मुंह पे लगाकर पूरी तरह सील करके ज़ोर से अंदर की तरफ सांस लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि अभी मैंने जब सांस लिया तो सिर्फ दो बॉल उठा। अगर आप और ज़ोर से लेंगे तो तीन बॉल भी उठेगा। ये आप देख सकते हैं कि आपका तीन बॉल उठा। तो ये इंडिकेट करता है कि आपके lungs जो है अभी अच्छी है, अभी आपके lungs हेल्दी है। लेकिन जब आप इस एक्सरसाइज को करते हैं तो कोशिश कीजिए आप जब भी इस एक्सरसाइज को करें, सांस अंदर की तरफ खींचते वक्त कोशिश करें इन बॉल्स को पाँच सेकंड के लिए होल्ड करके रखने के लिए, क्योंकि जब आप होल्ड करते हैं तो आपकी lungs की कैपेसिटी और अच्छी हो जाती है, lungs बहुत अच्छे से एक्सपैंड करता है और आपके lungs के कंडीशन में इम्प्रूवमेंट भी आती है। शुरुआत में अगर आप पाँच सेकंड होल्ड नहीं कर सकते तो भी इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप थोड़े देर के लिए होल्ड करें तो भी चलेगा और उसे धीरे धीरे आप बढ़ाएं। शुरू में एक सेकंड, फिर बाद में दो सेकंड, फिर तीन सेकंड, ऐसे करते करते उसे पाँच सेकंड तक लेकर आएँ। रेगुलर यूज़ से आप इसे पाँच सेकंड तक इन बॉल्स को होल्ड करके रख पाएंगे। आइए जानते हैं कैसे। आप देख सकते हैं थोड़े देर के लिए आपको इसको होल्ड के रख होल्ड करके रखना है दो सेकंड के लिए और फिर छोड़ देना है और धीरे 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 इसे पाँच सेकंड तक लेकर जाना है। ये आप कैसे लेकर जाएंगे, आप जैसे ही अंदर की तरफ सांस लेंगे तो आप खुद अपने मन में काउंटिंग कीजिए वन टू थ्री फोर फाइव और फिर छोड़ दीजिए। इससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आप कितने देर तक इन बॉल्स को होल्ड कर पाते हैं। तुरंत आप सांस को अंदर लेकर इन बॉल्स को नीचे की तरफ ना छोड़ें, कोशिश कीजिए इन बॉल्स को ऊपर की तरफ होल्ड करके रखने का। एक बार और देख लेते हैं।
यहाँ पर मैं सिर्फ दो सेकेंड ही होल्ड कर पा रही हूँ, लेकिन आपको रेगुलर यूज़ से इसको पाँच सेकेंड तक होल्ड करने की प्रैक्टिस करनी है। ये है हमारा इन्हेलेशन कैपेसिटी मापने का टेक्निक, यानी कि आपके lungs के अंदर कितना एयर जाता है वो इसे मेजर करता है। अब आप इसे एक्सहेलेशन भी मेजर कर सकते हैं। एक्सहेलेशन मतलब lungs से कितना एयर बाहर जाता है वो भी इसमें मेजर हो सकता है। उसके लिए आप क्या करेंगे, इस इक्विपमेंट को उल्टा करेंगे और उल्टा करके आप बाहर के तरफ सांस को छोड़ेंगे, ऐसे छोड़ना है आपको। इससे आपको देखना है कि आपका lungs एक टाइम पे कितना एयर बाहर के तरफ छोड़ सकता है। आप देखिए, यहाँ आप देख रहे हैं सिर्फ दो बॉल्स ही उठा। अगर आप रेगुलरली यूज़ करेंगे तो कुछ दिन के बाद आप तीनों बॉल्स को उठा सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी lungs की एक्सहेलेशन कैपेसिटी यानी कि एयर को बाहर फेंकने की कैपेसिटी धीरे-धीरे बढ़ते जा रही है। एक बार और देख लेते हैं। तो ये थी टेक्निक जिससे आप इस spirometry एक्सरसाइज को कर सकते हैं और आप अपने lungs को बहुत स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। अब हम जानते हैं कि इसे कितने बार करना चाहिए। ज़्यादातर ये रिकमेंडेड है कि आप इसे दस बार रिपीट कीजिए हर एक से दो घंटे के अंतराल में। अगर आपके डॉक्टर ने कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शन दिया है तो आप उस इंस्ट्रक्शन को फॉलो कीजिए। कई बार इस एक्सरसाइज को करते वक्त हमें कुछ प्रॉब्लम्स का भी सामना करना पड़ता है। प्रॉब्लम्स जैसे कि आप बहुत बार इस एक्सरसाइज को कर ले रहे हैं तो क्या होता है, कई बार आपको थोड़ा ब्रेथलेसनेस लगता है, थोड़ा सांस लेने में तकलीफ़ हो सकती है, या फिर कई बार थोड़ा चक्कर सा आने लगता है। तो उस वक्त जो है आपको तुरंत इस एक्सरसाइज को रोक देना चाहिए। अगर आपको किसी भी प्रकार का डिस्कम्फर्ट लग रहा है, कोई तकलीफ़ हो रही है, ऐसा लग रहा है कि आपको पेन हो रहा है, आप इस एक्सरसाइज को नहीं कर पा रहे हैं, तो उस वक्त तुरंत इसे बंद कर दीजिए और अपने डॉक्टर से बात कीजिए ताकि वो इसके बारे में आपको प्रॉपर एडवाइस दे सकें। अब हम जानते हैं कि इसके क्या बेनिफिट्स है इस एक्सरसाइज को अगर आप रेगुलरली करेंगे तो। सबसे पहले तो इस एक्सरसाइज को अगर आप रेगुलरली करेंगे तो आपका lungs बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, आपके lungs की ऑक्सीजन इनटेक कैपेसिटी बढ़ जाएगी, आपका lungs बहुत अच्छे से एक्सपैंड होगा और आपके lungs के अंदर कोई फ्लूइड है या कोई म्यूकस है, कफ है या कोई सेक्रेशंस है तो वो बाहर आएंगे। तो इससे जो है आपका lungs धीरे-धीरे हेल्दी होगा, आप धीरे-धीरे रिकवर होंगे। पर हर चीज़ के एडवांटेजेस के साथ-साथ कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। डिसएडवांटेजेस जैसे कि अगर आप इसे बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेंगे तो आपको थोड़ा ब्रीदिंग इश्यू भी हो सकता है, आपको थोड़ा पेन हो सकता है, आपको थोड़ा चक्कर आ सकता है। ये सारे प्रॉब्लम इसे करते वक्त हो सकते हैं। पर अगर आप इस तरह की कोई तकलीफ़ का सामना कर रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर इस बारे में बात कीजिए। अब हम जानते हैं कि इसे हमें क्लीन कैसे करना चाहिए।
रेगुलरली हमें इसे क्लीन करना है ताकि इसके अंदर कोई भी प्रकार का सिक्रीशंस जमा होके हमें फिर से वो इन्फेक्शन ना कॉज करे। तो हम इसे कैसे क्लीन करेंगे? हमें इसे यहाँ से डिटैच करना है। डिटैच करके इस ट्यूबिंग को और इस माउथ पीस को हमें अलग-अलग धोना है। इसे हम अलग-अलग निकाल देंगे और दोनों को सोप वाटर से क्लीन करेंगे और अच्छी तरह पानी से इसे धोएंगे। ऐसा करने से हम अपने आप को किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से बचाते हैं। एक और बात ध्यान दीजिए, अगर आपके घर में कोई एक पर्सन इस इक्विपमेंट का रेगुलरली यूज़ करता है तो आप उसी इक्विपमेंट को ना यूज़ करें, इससे आपको इन्फेक्शन हो सकता है। तो आप किसी और इक्विपमेंट को लेकर उसे यूज़ करें और आप खुद इस इक्विपमेंट को यूज़ करते हैं तो उसे रेगुलरली क्लीन करें। अब हम जानते हैं कि कॉमनली हम क्या मिस्टेक्स करते हैं इस एक्सरसाइज को करते वक्त। सबसे पहले तो हम पोजीशन पे गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं? हम सीधी तरह से बैठने के बजाय हम ऐसे सिकोड़ के बैठ जाते हैं या थोड़ा झुक के बैठते हैं। झुक के बैठेंगे तो क्या होगा, हमने क्या कहा था, lungs जो है पूरी तरह से एक्सपैंड नहीं हो पाएगा, lungs को अच्छे से स्पेस नहीं मिल पाएगा कि वो अच्छे से अंदर ऑक्सीजन खींच सके। दूसरा ये है कि हम बिना रेस्ट किए इस एक्सरसाइज को करते हैं। कई बार क्या होता है कि हम कंटिन्यूस इस एक्सरसाइज को करने में बिजी हो जाते हैं और हम ध्यान नहीं देते कि बीच में हमें lungs को थोड़ा रेस्टिंग टाइम भी देना है। आप एक बार इस एक्सरसाइज को कर रहे हो, थोड़ा पाँच सेकंड अपने आप को दो ताकि आप थोड़ा सा रिलैक्स कर सको, फिर आप अगला साइकिल रिपीट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका lungs थोड़ा रेस्ट कर पाएगा और आप धीरे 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 अपने एक्सरसाइज को इम्प्रूव कर सकते हैं। तीसरी जो गलती है वो ये है कि बहुत ज़्यादा अगर आपको एक्टिव इन्फेक्शन है, जैसे कि कोई अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है या कोविड नाइन्टीन है, ऐसे कोई इन्फेक्शन है, तो आप इसे आ, ऐसे एरिया में ना करें जहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, इससे दूसरों को भी इन्फेक्शन हो सकता है। और इस एक्सरसाइज को जो कि रिकमेंडेड है एक दिन में आप दस बार रिपीट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा रिपीट ना करें क्योंकि इससे आपको ब्रीदिंग इश्यूज़ भी हो सकते हैं। और हो सके तो कोशिश करें अगर आपके डॉक्टर ने जो आपको एडवाइस किया है उतनी ही बार आप इस एक्सरसाइज को फॉलो करें और हर दिन इसे रूटीनली फॉलो करें ताकि आपकी lungs की कैपेसिटी धीरे-धीरे बढ़ जाए। और प्रॉपर क्लीनिंग ज़रूरी है, वरना आप खुद अपने आप को फिर से इन्फेक्शन पहुंचा सकते हैं। तो ये थी incentive spirometer इक्विपमेंट के बारे में कुछ डिटेल्स जो आपको लॉन्ग रन में आपके lungs को बहुत ज़्यादा हेल्दी रखेगा, बहुत स्ट्रॉन्ग रखेगा और आपको किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से बचाएगा। और अगर आपको इन्फेक्शन हो गया है, कफ है, बहुत ज़्यादा कोई सिक्रीशंस है, तो उसे बाहर निकालने में हेल्प करेगा और आपको थोड़ा कंफर्ट प्रोवाइड करेगा।
तो मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे और लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी ये spirometer इक्विपमेंट कैसे यूज़ करना चाहिए उसकी टेक्निक के बारे में समझ में आ सके। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।